हे गाइस, क्या हाल है आप सभी के? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। Guys this is CA Prabhjot और मैं आपका Prabhjot Singh Classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम सर क्या करेंगे, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे जो हमारा CA INTER Accounts का नवंबर 2022 का एग्जाम है, इसका हम यहाँ पे रिव्यू करेंगे। क्लियर है? और मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि सर कौन से चैप्टर्स में से कितने मार्क्स की यहाँ पे सर एग्जाम में कवरेज हुई है, मैं आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे ये करेंगे। क्लियर है? तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं सर आपको ओवरऑल बताऊं तो सर पेपर हमारा ओवरऑल ईजी था, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं थी, प्रॉपर मैनेजेबल था। बट हाँ सर लेंथी ज़रूर था। देखो बच्चे, वो तो हर अटैम्प्ट आता ही आता है, लेंथी ही आता है सर अकाउंट्स और इवन एडवांस अकाउंट्स का पेपर भी ऑलमोस्ट हर अटैम्प्ट लेंथी ही आता है। आई सी ए आई हमारा सर जो पेपर होता है वो लेंथी ही सेट करता है, ठीक है ना। तो आप यही अज्यूम करके काम करिया करो कि सर इसका पेपर तो लेंथी आएगा, इवन एडवांस अकाउंट का पेपर भी ऑलमोस्ट लेंथी ही आता है, ठीक है ना। पर सर पेपर प्रॉपर मैनेजेबल था, बिल्कुल ईजी था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है ना। हाँ सर, अगर आप हमारे स्टूडेंट हैं, अगर आपने सर हमसे क्लासेस की होती तो आप डेफिनेटली इस पेपर में बहुत ईजिली गारंटेड एग्जाम्पशन अचीव कर सकते थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और इवन अगर आपने सर हमारे जस्ट Important Question Banks भी रेफर किए होते तो भी आप इस पेपर में बहुत ईजिली गारंटेड एग्जाम्पशन अचीव कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि जो हमने आपको सर Important Question Banks में क्वेश्चंस प्रोवाइड किए थे ना, वैसे ही सिमिलर क्वेश्चन एग्जाम में आए थे, ठीक है ना। तो अगर आपने सर हमारे जस्ट Important Question Banks भी रेफर किए होते तो भी आप यहाँ पे इस पेपर में बहुत ईजिली गारंटेड एग्जाम्पशन अचीव कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैंने आपको सर कहा था कि आप हमारे जस्ट Important Question Banks ही कर लेना, आपकी यहाँ पे गारंटेड एग्जाम्पशन आ जाएगी। तो यहाँ पे सर आप गारंटेड एग्जाम्पशन बड़ी ईजिली अचीव कर सकते थे, क्योंकि जो हमने आपको Important Question Banks में क्वेश्चन प्रोवाइड किए थे वैसे सिमिलर ही एग्जाम में आए थे। क्लियर है? तो अगर मैं सर ओवरऑल कहूँ तो पेपर हमारा ईजी था, प्रॉपर मैनेजेबल था, बट हाँ सर लेंथी ज़रूर था। क्लियर है? तो चलिए अब हम यहाँ पे सर इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे सर दिखाता हूँ कि हमारे कौन से चैप्टर्स में से कितने मार्क्स की यहाँ पे कवरेज हुई है। ये मैं सर सारी चीज़ें यहाँ पे लिख के लेके आया हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। ये देखो मैंने यहाँ पे सर ये सभी हमारे चैप्टर हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं और ये यहाँ पे इनकी सर मार्क्स की कवरेज जो मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है ना। तो देखो मैंने आपको सर कहा था, मैंने आपको कहा था कि ये तीन चैप्टर कर लेना, insurance claims, hire purchase, investment account और साथ में ए एस थर्टीन, ठीक है ना। मैंने आपको कहा था कि ये तीन चैप्टर कर लेना, साथ में एक ये ए एस थर्टीन कर लेना, तो पूरे चांसेस हैं इनमें से ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मार्क्स की कवरेज होगी। मैंने आपको ये चीज़ कही थी। तो देखो इनमें से थर्टी मार्क्स की यहाँ पे कवरेज हुई है, ठीक है ना। इसके बाद मैंने आपको कहा था सर ये दस चैप्टर सबसे पहले करना, ये दस चैप्टर यहाँ पे सबसे पहले करना ये वाले। तो यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि इनमें से अराउंड सेवेंटी मार्क्स की कवरेज होने के चांसेस है और आपकी एग्जम्पशन तो यहाँ से ही बन जाएगी। तो यहाँ पे देखो ये दस चैप्टर्स में से ना एग्जैक्ट सेवेंटी मार्क्स का कवर हुआ है। जैसे कि मैंने आपको कहा था सर वैसे ही यहाँ पे हुआ है। तो यहाँ पे देखो एग्जैक्ट सेवेंटी मार्क्स का कवर हुआ है, तो इनके बेसिस पे भी आप यहाँ पे एग्जाम्पशन बड़ी ईजिली अचीव कर सकते थे, ठीक है ना। अब यहाँ पे सर अगर मैं कहूँ देखो ए एस थर्टीन मैंने यहाँ पे कवर किया है, इसमें से फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आया है। इसके बाद सर ए एस थ्री मैंने यहाँ पे कवर किया है, इसमें से फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आया है। और यहाँ पे जो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है ना, यहाँ पे रिमेनिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है, ये मैं आपको यहाँ पे जस्ट बता रहा हूँ कि किस तरीके से मैंने यहाँ पे मार्क्स की कवरेज यहाँ पे लिखी हुई है। तो रिमेनिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड यहाँ पे है जो हमने यहाँ पे सर कवर किए हैं, इसमें से टेन मार्क्स का कवर हुआ है, ठीक है ना। वैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से अगर मैं कहूँ सर फाइव मार्क्स का ए एस थर्टीन से आया वो मैंने यहाँ पे कवर कर दिया, और फाइव मार्क्स का ए एस थ्री से आया वो मैंने यहाँ पे कवर कर दिया। तो रिमेनिंग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से सर मैंने यहाँ पे कवर कर दिया, क्लियर है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे कवरेज लिखी हुई है। बाकी सर ये हमारे पास चैप्टर हैं सभी के सभी, और ये हमारे पास यहाँ पे इनकी मार्क्स की कवरेज है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्लियर है। तो सर ये यहाँ पे हमारी सर मार्क्स की कवरेज रही है इस एग्जाम में, क्लियर है। तो चलिए अब हम यहाँ पे सर इसका रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा सर हमारा यहाँ पे क्वेश्चन पेपर। तो सर पैटर्न यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर वन हमारा कंपलसरी है। इसके बाद सर रिमेनिंग फाइव में से हमने यहाँ पे फोर क्वेश्चंस करने हैं, एक क्वेश्चन की चॉइस है, ठीक है ना। और क्वेश्चन नंबर वन जो हमारा होता है सर कंपलसरी, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ही आता है, जनरली यही हमारा ट्रेंड रहता है और इस पेपर में भी ऐसा ही है सर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से ही हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है वो यहाँ पे आया है, क्लियर है। तो सर पैटर्न यहाँ पे बिल्कुल सेम है। तो चलिए अब हम यहाँ पे ना क्विकली इसका रिव्यू कर लेते हैं। मैं यहाँ पे कोई भी क्वेश्चन डिस्कस नहीं करूँगा, मैं यहाँ पे आपको जस्ट बताऊंगा जो सर क्वेश्चन यहाँ पे कवर हैं वो सर कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स या सर कौन से चैप्टर्स में कवर होते हैं, ठीक है ना। मैं आपको जस्ट ये बताऊंगा, यहाँ पे मैं सर कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक है जी। हम यहाँ पे इसका क्विकली रिव्यू करेंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो सर ये रहा हमारे पास यहाँ पे question number one. Sir question number one का जो ए है ये हमारे पास ए एस टू का है, ठीक है जी। इसके बाद सर हमारे पास यहाँ पे जो बी है ये हमारे पास ए एस थ्री का है। इसके बाद सर जो हमारे पास ये सी है, सी का फर्स्ट और इवन ये सेकंड, ये सर हमारे पास ए एस इलेवन का है। इसके बाद सर ये जो डी है ये हमारे पास ए एस थर्टीन का है, क्लियर है। तो ये हमारे पास यहाँ पे पूरा का पूरा जो क्वेश्चन नंबर वन है ये हमारा सर पूरा का पूरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का है, ठीक है ना। कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स यहाँ पे क्वेश्चंस कवर हुए हैं मैंने आपको सर सारी चीज़ें बता दी। इसके बाद सर हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है इसका जो ए है ये हमारे पास इंश्योरेंस क्लेम्स के चैप्टर का है। इसके बाद सर हमारे पास ये जो बी है ये हमारे पास इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स के चैप्टर का है, ठीक है ना। देखो इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स के चैप्टर के ऊपर बेस्ड यहाँ पे सर टेन मार्क्स का क्वेश्चन भी आया है। इसके बाद यहाँ पे देखो हमारे पास ना ए एस थर्टीन में से भी आया है, ए एस थर्टीन भी हमारा इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स के ऊपर बेस्ड है। तो यहाँ पे देखो ए एस थर्टीन से भी फाइव मार्क्स का है। तो टोटल अगर मैं कहूँ सर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्टीन जो कि इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर बेस्ड है और सर हमारा इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स का जो चैप्टर है, इन दोनों को मिला के ना फिफ्टीन मार्क्स का पेपर यहाँ पे कवर हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे सर ये चीज़ है, ये हमारा हो गया यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू। इसके बाद है सर क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा जो ए है ये हमारे पास ब्रांच के चैप्टर का है। इसके बाद सर हमारे पास यहाँ पे जो बी है ये हमारे पास इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स के चैप्टर का है।
इसके बाद सर हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर, ये फुल फ्लेज हमारा प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के चैप्टर का है, ठीक है ना। इसके बाद सर हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, question number sir five A, ये हमारे पास रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स के चैप्टर का है। इसके बाद सर ये हमारे पास जो फाइव का बी है, ये हमारे पास यहाँ पे डिपार्टमेंटल के चैप्टर का है, ठीक है ना। इसके बाद सर हमारे पास यहाँ पे सिक्स आ गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो ए है ये हमारे पास हायर परचेज के चैप्टर का है। इसके बाद जो बी है ये हमारे पास मिसलेनियस है। इसके बाद जो हमारे पास यहाँ पे सी है ये सर हमारे पास रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स के चैप्टर का है। इसके बाद जो हमारे पास यहाँ पे सर डी है ये हमारे पास प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के चैप्टर का है और ये ना मैनेजरियल रेमुनरेशन के कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है, ठीक है ना, उसके ऊपर ये बेस्ड है। इसके बाद सर क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो ई है ये हमारे पास ई हमारे पास है सर यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के चैप्टर का, ठीक है ना। तो यहाँ से, से हमारे पास है और ये था सर हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो इस तरीके से ये हमारे पास सर पूरा का पूरा पेपर है और कौन से चैप्टर्स में से या कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से यहाँ पे क्वेश्चंस कवर हुए हैं मैंने आपको सर यहाँ पे सारी चीज़ें बता दी। तो ये था सर हमारा यहाँ पे CA INTER Accounts का नवंबर 2022 का एग्ज़ाम। तो अगर मैं आपको कहूँ, मैंने आपको ऑलरेडी बताया सर ओवरऑल पेपर बिल्कुल ईजी है, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है, बट हाँ सर लेंथी ज़रूर है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली स्पीड अपनी तो सर मेंटेन करनी पड़ी होगी, लेकिन अदरवाइज पेपर यहाँ पे ईजी है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आई होप सर आपका ये पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। तो सर यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि कौन से चैप्टर या कौन से अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में से कौन कौन से क्वेश्चंस कवर हुए हैं, और इवन मैंने आपको यहाँ पे सर इनकी मार्क्स की पूरी कवरेज भी दे दी, और इस वीडियो में मैंने आपको यही सारी चीज़ें बतानी थी। तो सर ये था हमारी तरफ से यहाँ पे क्विक रिव्यू हमारे पेपर का, और मैंने आपको यहाँ पे मेनली चैप्टर वाइज बताना था कि सर चैप्टर वाइज यहाँ पे कवरेज क्या हुई है, वो मैंने आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बता दी, ठीक है ना। आई होप आपका सर ये पेपर अच्छा हुआ होगा। तो मैं बच्चे बस यही कहूँगा, अब सर अकाउंट्स हमारा डन हो गया, ठीक है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब जो हमारे नेक्स्ट पेपर हैं उनकी आप अच्छे से तैयारी करो, ठीक है ना। और अगर बाई चांस अकाउंट्स में आपकी थोड़ी बहुत कमी रह भी गई है तो नेक्स्ट पेपर्स इतने अच्छे करो वो सारी कमियाँ दूर कर दो, क्लियर है। मेरी बेस्ट विशेष हमेशा आपके साथ है। सो अब हम यहाँ पे सर इस वीडियो को एंड करते हैं। So thank you very much for watching this video.